Hey guys, welcome back to the video. And आप भी ग्रो के यूज़र हो। मेजोरिटी ऑफ माय जो व्यूअर्स हैं वो सब ग्रो ही यूज़ करते हैं ज़्यादातर। कुछ लोग दूसरे दूसरे एप्लीकेशन भी यूज़ करते हैं, उन लोगों को भी ये Notification आया होगा एंड ग्रो यूज़र्स को भी ये Notification आया है। एंड uh, बहुत सारे सुबह से मैसेज भरा पड़ा है मेरा Instagram का जब से Notification आया है। एंड ये कुछ नया नहीं है, ये मैंने बातें वीडियोस में बताई हुई हैं और वही चीज़ Notification में ग्रो ने बताया है। आपको ऊपर ऊपर जब भी आप ग्रो एप्लीकेशन खोलोगे आपको ऐसा कुछ देखने को मिलेगा, वहाँ पे लिखा मिलेगा Groww balance not allowed for mutual fund orders. As per regulations Groww balance is not allowed for mutual fund purchases and redeem transactions. वहाँ पे लर्न मोर का ऑप्शन होगा, अगर उसको आप क्लिक करोगे तो वहाँ पे और भी एक बड़ा पूरा खुल जाएगा एंड उसमें आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जहाँ पे पूरा आपको डिटेल में समझाया होगा वन टाइम इन्वेस्टमेंट के बारे में, एसआईपी के बारे में एंड सारी चीज़ें के बारे में। तो एक्चुअली में ये क्या है Notification और आपको क्या करना है, तो मैंने बार बार बताया है आपको कि 1 जुलाई के बाद से सारे पूल अकाउंट्स बंद हो रहे हैं। तो ग्रो का जो वॉलेट है जिसमें आपको ग्रो बैलेंस दिखता है वो भी एक पूल अकाउंट ही है। तो म्यूचुअल फंड के लिए, मतलब म्यूचुअल फंड आप उससे खरीदते जो बेचते थे उसके लिए अब वो अकाउंट बंद हो चुका है। अब म्यूचुअल फंड के ट्रांजेक्शन के लिए वो अकाउंट का बैलेंस यूज़ नहीं होगा। मतलब आपके वॉलेट में ग्रो के अगर एक हज़ार रुपये है, उस एक हज़ार रुपये से आप म्यूचुअल फंड खरीद बेच नहीं सकते हो। उससे आप Stocks चाहो तो खरीद बेच सकते हो या फिर बाकी सारी जो ग्रो की सर्विसेज है उसमें यूज़ कर सकते हो, लेकिन म्यूचुअल फंड नहीं खरीद सकते हो उस बैलेंस से। और ऐसा ही लागू होता है Zerodha के लिए भी, ईटी मनी के लिए भी, अपस्टॉक के लिए भी, एंजल ब्रोकिंग के लिए भी, जितनी भी सारे ब्रोकर्स हैं सब के लिए ये लागू होता है कि उनके जो वॉलेट, मतलब कहने का मतलब उनके जो ट्रेडिंग अकाउंट में जो पैसा है उसका इस्तेमाल नहीं कर सकते आप म्यूचुअल फंड, चाहे वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उसके लिए या फिर चाहे एसआईपी जो जाती है उसके लिए, दोनों में ही वॉलेट का बैलेंस नहीं यूज होगा। यही चीज़ यहाँ पे समझाया है और इसी चीज़ का Notification ग्रो ने भेजा है और ये ज़रूरी भी है एज ए कस्टमर। आप ग्रो के कस्टमर ही हो, इन्वेस्टर हो लेकिन ग्रो के कस्टमर ही हो, एंड एज ए कस्टमर आपको सारी चीज़ों का इन्फॉर्मेशन पहुंचाना, जो भी बिजनेस है, जो एप्लीकेशन है उसका काम है, तो वो अपनी तरफ से अच्छा काम कर रहा है। अब इसमें उसने बताया है कि पूरी आप जब आप पढ़ोगे, मैं समराइज करके आपको बता देता हूं, तो ग्रो ने ये बताया है कि अब से 1 जुलाई 2022 के बाद से ग्रो बैलेंस से आप ना तो वन टाइम पेमेंट कर पाओगे, ना ही एसआईपी से पेमेंट आपका कटेगा, और ना ही जब आप रिडीम करते हो तो पहले क्या होता था कि जब आप रिडीम करते थे म्यूचुअल फंड को Groww App के थ्रू, तो आपको दो ऑप्शन मिलते थे कि आप वॉलेट में रिडीम कर लो या फिर डायरेक्ट बैंक अकाउंट में रिडीम कर लो। तो अब जो वॉलेट में रिडीम होता था वो भी अब नहीं होगा, सीधा आपके बैंक अकाउंट में ही जो भी आप म्यूचुअल फंड बेचोगे वो सीधा आपके बैंक अकाउंट में पैसा आएगा।
अब वॉलेट से नहीं जाएगा तो कैसे आपको पेमेंट करना है? तो अगर आप वन टाइम भी पेमेंट करना चाहते हो तो डायरेक्ट, मतलब जैसे आप बैंक अकाउंट से वॉलेट में पैसा ऐड करते थे वो वॉलेट में पैसा नहीं ऐड करना है। जब भी आप म्यूचुअल फंड का ऑर्डर डालोगे उसी टाइम डायरेक्ट आप अपने बैंक अकाउंट से पेमेंट कर पाओगे, या तो यूपीआई के थ्रू आप कर लो या फिर नेट बैंकिंग के थ्रू कर लो। बीच में जो ये वॉलेट का झंझट था, चक्कर था, उसको सेबी के रूल्स रेगुलेशन के अकॉर्डिंग पूरी तरीके से हटा दिया गया है सारे ही जगह से। अब हर जगह से डायरेक्ट म्यूचुअल फंड में पैसा जाएगा बैंक अकाउंट से आपके कट के, वन टाइम पेमेंट करना हो या लमसम करना हो या फिर एसआईपी करनी हो, जो भी हो। तो करना आपको ये है कि ज़्यादा कुछ आपको करने, पहला तो मैंने बार बार कहा है, दो तीन वीडियोस मैंने इसके लिए बनाई है, बताई है आपको कि एसआईपी का जो मैंडेट है अगर वॉलेट के साथ है तो उसको बैंक अकाउंट के साथ अपना मैंडेट कर ले। आ, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशन है, सबकी थोड़ी बहुत अलग अलग रहती है, तो कस्टमर सर्विस, कस्टमर केयर नाम की चीज़ होती है, उस एप्लीकेशन के कस्टमर केयर से संपर्क करें, उसको बोले कि डायरेक्ट बैंक अकाउंट के साथ ऑटो पे स्टार्ट करना है या फिर मैंडेट स्टार्ट करना है कि मेरी एसआईपी बैंक से सीधा कट जाए, ठीक है, ये आप कर सकते हो। दूसरा, अगर आपने वॉलेट के अंदर जो कि आपका ट्रेडिंग अकाउंट है उसके अंदर आपने पैसा रखा है, आप Stocks में इन्वेस्ट नहीं करते हो, कुछ में बाकी इन्वेस्ट नहीं करते, बस म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हो, एंड वॉलेट के अंदर पैसा है, ग्रो में है, जहां भी है, अगर सिर्फ म्यूचुअल फंड का इन्वेस्ट करते हो तो उस पैसे को आप वापस अपने बैंक अकाउंट में रिडीम कर लो, क्योंकि उस पैसे का कोई यूज़ वहां पे नहीं होने वाला है। तो ये दो काम आपको कर लेना है। एंड कुछ यहाँ पे घबराने वाली बात नहीं है, कुछ टेंशन लेने वाली बात नहीं है, बस यही इन्फॉर्मेशन ग्रो ने आपको तक पहुंचाई है, आपको बताया है कि म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना हो, रिडीम करना हो, वन टाइम करना हो, एसआईपी करना हो, ग्रो के वॉलेट बैलेंस से नहीं होगा, आपको डायरेक्ट बैंक अकाउंट से करना होगा। उम्मीद है क्लियर हो गया होगा, जो भी कुछ परेशानी थी वो आपको समझ में आ गई होगी। एंड सिर्फ ये ग्रो के लिए नहीं, ये सारे के लिए ही लागू हो रहा है। एक जुलाई 2022 के बाद से सेबी जो कि मार्केट रेगुलेटर है उसके ये ऑर्डर्स है, उसके ये डायरेक्शंस है। तो आप सबको डायरेक्ट बैंक से ही अब पेमेंट करना होगा म्यूचुअल फंड को, और डायरेक्ट बैंक में ही रिडीम करना होगा म्यूचुअल फंड से पैसा।